सत्गुरू रवदाह जी महराज पिछले जनम दे वेच भाम्मन सन जान बुझ के साड़े नाल ठगी किती गई जो पागतमाल है असल वेच उना दे जान तो 200 साल बाद लिखी गई ता इस करके पागतमाल दे जो कहाणिया ने ओ इस करके साड़े समाज दे पर चलत कीती गई जान के लोक उना दी बाणी नो टोट जान जड़ा बच्चा अपनी मानू अक्सेप्ट नहीं कर रहा उन्हों मानी मन रहा उदा दुद नी चुंग रहा ते ओ साड़े समाज दा की समार दो उन्हादे विच सत्गुरू रवदाह जी पकार पकार के कह रहे हैं के ऐ मेरे समाज दे लोको नागर जना मेरी जात बख्यांत चमारंग के सत् exploded नाम गोबेंद कोंसारंग के मां मूरती विच नहीं है सत्कुरू रवदाह जी महाराज जी जो जघो असी दर्शन मूरती विचों कर दे हां ता असी उस रवदाह दे दर्शन कर दे हैं जो के सड़े उत्ते थोपिया गया गुरुरु सासंग जीयो वहगरुजी का खालसा वहगरुजी की फते सत्गुरु रबदाह जी महराजी दे चाली शब्दां दी विचार शुरू करन तो पहला अपां कोज विचारां करनीयां चाओं दे हां क्योंके सत्गुरु रबदाह जी महराजी दो तरह दे नाल मान दे हां इक स्री गुरु गुर्ण साहज दे विच जो उन्ना दे चाली शब्द ने उन्ना नू पढ़के उन्ना नू बचार के उन्ना नू मान दे हां ते दूसरा असी उन्ना नू मूर्ती रूप बच मान दे ह तो ये देखना जरूरी होवेगा के सत्गुरु रुदाह जी महराजी दे जानतों बाद जो उना दा जीवन सी जो उना दी बचार तारा सी उदे पैरलल पागतमाल लिखी गई जो पागतमाल है असल बेच उना दे जान तो 200 साल बाद लिखी गई ता इस करके पागतमाल दे दिया जो कहानिया ने ओहो इस करके साधे समाज दे पर चार तो कीती है गई जा के लोक उना दी बानी नो टोट जान क्योंकि आज तक जो भी उना दे सवंद विच पर चार चाल रहा है वो पागतमाल दिया जो साखिया ने ओना दे रही कीता जा रहा है तो उना दिया साखिया दे उनसार पता लगदा है के जान बुझ के साधे ना ठगई कीती गई क्योंकि ओ जो पागतमाल दिया कहाणिया दे उनसार एक कहा गया है के सतगुरू रवदाह जी महराज पिछले जनम दे विच भामण सान क्योंकि उना दा जो गुरू सी जो कथा तक कहा जन्दा के रामा नान द सी कहेंदे ने एक दिन सतगुरू रवदाह जी महराज जदो पिछया मांग के लियाए नगर दे विचों ता पता लगया उनानू के सतगुरू रवदाह जी जो आटा मांग के लियाए हन जो पदार्थ मांग के लियाए हन एक किसे नीच जाती दे चमारा दे करो मांग के लिया है हन ता जिस दे कारण उनने ए पेट महसूस कीती अपना बेश्टी महसूस कीती ते गुसे दे विच आके कहें देने के रामा नांद ने सत्कुरु रुदाह जी महराजी नूँ सराप दे देता के जा तू तेरा अगला जनमा जेडा ओचमारा दे करो भेगा तो असी देख दे हां के जदो उनना दा जनम होंता है ता कहें देने के उनना ने मांदा दुद नी चुंगिया है उन इत्थी ये गल बचारन वाली है पहला ते गल वैसी चूठी साब तो हो रही है तरक देदार ते सही नी लग दी है पर फिर भी जेडा जनमा लिया जावे के जेडा बच्चा अपनी मानू अक्सेप्ट नी कर रहा वो उनू मानी मन रहा उता दुद नी चुंग रहा ते ओ साड़े समाज दा की समार दोगा तो इसकर की एजनिया कहानिया ने इतों ही जो मूर्ती दा जो कंसेप्ट है शुरू होता है जो साड़े गुरू करां दे पिच मंदरां दे पिच रवदाह जी जो स्थान बने होई हैं उन्हादे बिच जो मूर्टी दा स्थाफना है वो इस बचार तारा दे बिचों आई है तो एक पख है उननू मननदा उननदी मनावत दा और दूसरा जो पख है वो है उननन्हादे शब्दा दे रही उनन्हाद नू मननना जो 40 शब्द स्रीगुरु गरांज साहव दे बिच अरजने उन्ना दे विच सत्ग्रू अर्वदाहजी पकार पकार के कह रहे हैं के ऐ मेरे समाज दे लोको नागर जना मेरी जात बखेयात चमारंग रिदे नाम गोबंद गुन सारंग के मैं मूर्ती विच नहीं हैं मैं स्री गुरू ग्रामसाब दे विच हैं मैं अपनी बानी मैं शाब्दा दे विच्छ हैं मैं इत्थे बैठा हां मैं उद्धर नहीं हां सो इसे करके ए देखना जरूरी है कि असल विच सानु जिडे दर्शन ने ओ कितों होने हां सत्कुरू रवदाह जी महराज जी दे उन्हां दे जो जदो असी दर्शन मूर्ती विच्छों कर दे हा ताँ असी उस रवदाह दे दर्शन कर दे हां जो के साड़े उते थोपिया गया जो के पागतमाल दिया कहानियां करकर के जो कथा ततत कहानियां पिछले जन्मादियां करकर के साड़े उते ए थोपियां के या कहानियां हान ओ एक रूप है सत्कुरू रवदाह जी महराज जिड़ा के मूर्ती बिच बिदमान है जिड़ा के बिलकुल चूट दा पलंदा है लेकन असल साच जो है असल जिरे दर्शन ने ओ सत्गुरू रुबदाहजी महराजी दे स्री गुरु गुरांसाहिव दे दर्जबानी दे विचों होने हन तो इस करके सही महने दे विच असी जे कर सत्गुरु रुदाहजी महराज विच स्री गुरु गुराँसाहिव दे विच बेठे हन ना के ओ मूर्ती रुप विच बैठे हन वो एकदर बैठा है गुरू रवदाह जी ने इसे करके हर शावद देविच चमार शावद लाया है तांके लोक कनु संज पैजबे भी असल सत्गुरू रवदाह जी किते हन किस जगाते बैठे हन वो अपने शावदा देविच बैठे हन वो अपनी बानी देविच बैठे हन तो इस करके सही मैनिया देविच जिडे दर्शन ने सत्गुरू रवदाह जी महराजी दे ओ अपाउन दी बानी मिचों करने हान तो इस करके जो गुर्दवरा स्री गुरू रवदाह जी महराज जमाल पर चंडी कर रोड़तों उनना दे चाली शाब्दां दी जो बिचार शुरू किती जा रही है लड़ी वार उनना दा जो पहला शाब्द है तो ही मोही मोही तो ही उथो शुरू करके स्री राग दे वेच जो नदा पहला शब्द है अपना अना दे लड़ीवार जो स्री गुरु गुरान साहिव जी दे अना दे शब्द दर्जने ओ अपना उनना दी बिचार शुरू करन जा रहे हैं तो सत्गुरु अजी महराज किरपा करन तो आप हाजर नाजर हो के अपना मेर परियाहत सरदे उ अपने शावदान दी विचार दास कोड़ों करवा लहन तो एही मैं बेहंतियां अरदास करदा होया पदलां चोकानी माफी चाउंदा होया खेमा दा जाच खहां वैगरु जी का खालसा वैगरु जी की फते